नमस्कार दोस्तों, स्टडी विद happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि सरकारी नौकरी की तैयारी के साथ कौन सी part time job की जा सकती है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो पसंद आए तो अंत में लाइक भी कर सकते हैं। दोस्तों, कई बार मुझसे लोगों ने पूछा भी है कि हमें सरकारी नौकरी की तैयारी करते हुए तीन साल हो गए, चार साल हो गए, मगर अभी तक जॉब नहीं लग पाई है और अभी हम तैयारी छोड़ना भी नहीं चाहते हैं, मगर क्योंकि फाइनेंशियली बर्डन इतना है कि कुछ ना कुछ मतलब आर्थिक मदद भी हो जाए, ऐसा कौन सा काम किया जाए। दोस्तों, आपको पता है सरकारी नौकरियों का क्या हाल चल रहा है। भर्ती निकलती नहीं है पहले तो जल्दी, और जब निकलती है तो उसकी परीक्षा कब होगी, फाइनल रिजल्ट कब आएगा, तो मतलब बहुत ही लंबा सफ़र हो गया है। और ख़ासकर दोस्तों, राज्य सरकार की नौकरी या फिर केंद्र सरकार की नौकरी का कुछ ही ऐसे जैसे यूपीएससी कह सकते हैं जो कि मतलब अपने शेड्यूल से कराता है परीक्षाएँ, बाकी कोई भी परीक्षाएँ टाइम से नहीं हो पा रही हैं, चाहे वो रेलवे की हो, यूपी ट्रिपल एस सी की हो या फिर यूपीपीएससी की हो। तो ऐसे में कहीं ना कहीं दोस्तों लोगों के ऊपर आर्थिक संकट मंडराने लगता है। एक दो साल तक तो सभी लोग हो सकता है आपको सपोर्ट करें कि हाँ इस समय पर आप तैयारी करिए, मगर जब कहीं पर भी नहीं हो रहा है ना तो ताने पड़ने ही लगते हैं कि कब तक घर पे पड़े रहोगे। घर वाले भले ही ना कहें, मगर आपके मोहल्ले पड़ोस वाले या रिश्तेदार ये सब बातें करने लगते हैं। तो इसका सोल्यूशन क्या है दोस्तों? अगर आप किसी फुल टाइम जॉब में चले जाओगे ना तो यकीन मानिए कि अगर आपका कहीं सिलेक्शन होने वाला भी होगा तो हो सकता है कि ना हो पाए। क्योंकि दोस्तों जब भी हम कोई जॉब करते हैं फुल टाइम जॉब, तो उसका जो वहाँ के एम्प्लॉई हैं वो उनकी मेंटेलिटी अलग होती है और आप जो तैयारी कर रहे हैं आपकी मेंटेलिटी अलग है। तो ऐसे में part time job ही देखना ठीक है, और जिसमें आपका चार से पाँच घंटा जाए, इससे ज़्यादा नहीं। और वो जॉब भी ऐसी होनी चाहिए जो कि आपको पढ़ाई से दूर ना ले जाए। तो यहाँ पर शीश राम जी हैं जिन्होंने कमेंट करके बहुत अच्छा एक कह सकते हैं, इसमें ज़्यादा कमाई तो नहीं होगी मगर फिर भी आप पढ़ाई से जुड़े रहेंगे और साथ ही साथ जो है मतलब कमाई कम होगी मगर आपकी हेल्प हो जाएगी। ये क्या करते हैं, इन्होंने ये बताया है कि हम एक इंस्टीट्यूट में पेपर टाइपिंग करने का काम करते हैं। दोस्तों आपको पता है कि हर ज़िले के अंदर बहुत सारे अब कोचिंग इंस्टीट्यूट खुल गए हैं जो कि पढ़ा रहे हैं अलग-अलग माध्यम से, तो वहाँ पर पेपर बनाए जाते हैं। तो इस तरीके की अगर आपको जॉब मिल सकती है तो बहुत ही अच्छी बात है। इससे क्या होगा, एक तो आपका टाइपिंग पे कॉन्फिडेंस आ जाएगा, क्योंकि दोस्तों एक टाइपिंग होती है हम घर पे प्रैक्टिस करते हैं और एक होता है रियल टाइम सिनेरियो। तो ऐसे में अगर आप टाइपिंग कहीं पर कर सकते हैं और ख़ासकर किसी इंस्टीट्यूट में जो कि पढ़ा रहा है या फिर किसी कॉलेज के अंदर, किसी स्कूल के अंदर जो कि टाइपिंग का वर्क हो, ये बहुत बढ़िया होगा जॉब। या फिर आप देख सकते हैं कि कचहरी वगैरह में भी अगर आपको टाइपिंग का कुछ part time job मिल जाए। दोस्तों मैं ऑफलाइन इसलिए सजेस्ट कर रहा हूँ आप लोगों को कि ऑनलाइन में फ्रॉड बहुत ज़्यादा होते हैं और ऑनलाइन में आप परेशान भी हो जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको ये भी ध्यान में रखना है कि अगर आपको कोई ऐसा काम मिल गया जिसमें बहुत ज़्यादा अर्निंग हो रही है तो government job की तैयारी से तो आप बिल्कुल ही हट जाएंगे। government job में सिर्फ आपको सैलरी भी नहीं मिलती है, सैलरी के साथ में एक अथॉरिटी भी मिलती है। इसलिए जब तक मुमकिन हो आप सपोर्ट कर सकते हैं अपनी तैयारी को तो करनी चाहिए, और साथ में कुछ ना कुछ पार्ट टाइम। और पार्ट टाइम में कई लोग ऐसा भी करते हैं ट्यूशन पढ़ा लेते हैं, मगर जो थोड़े से ग्रामीण क्षेत्र हैं वहाँ पर ट्यूशन वगैरह पढ़ाने का इतना ज़्यादा पैसा नहीं मिल पाता है, कम ही मिलता है, तो वो भी काम आप कर सकते हैं। मगर हाँ, अगर आपने तैयारी अभी शुरू की है तो part time job मत करिएगा, क्योंकि एक साल जो है ना पूरा डेडिकेशन के साथ एक डेढ़ साल वो सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई को देना चाहिए, और ऐसे में घर वाले सारे आपको सपोर्ट भी करेंगे। मगर जब दोस्तों तीन चार साल हो जाएं तो कुछ ना कुछ काम स्टार्ट कर दीजिए। वैसे तो दोस्तों मैं आप लोगों को ये भी बता सकता था कि आप यूट्यूबर बन जाइए और यूट्यूब पर वीडियो बनाने लगिए, मगर दोस्तों वो इतना ज़्यादा मतलब बर्डन वाला काम हो जाएगा आपके लिए कि ऐसा लगेगा कुछ समय बाद जब व्यूज़ नहीं आएंगे ना तो ऐसा मन करेगा आपका कि यार ये भी छोड़ो, निराशा हो जाएगी। अच्छा चलिए, अगर आपके अंदर कोई टैलेंट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि मैं इस टैलेंट को अपने चैनल के माध्यम से, अ, मतलब पेश कर सकता हूँ लोगों के सामने। तो मैं आपको ज़रूर सजेस्ट करूँगा कि आपको यूट्यूब चैनल बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि दोस्तों आज के समय में आपको पता है कि इंटरनेट का युग है और सब लोग घर बैठे ही, बहुत सारे लोग हैं जो कि कर रहे हैं, मगर स्टूडेंट के लिए ये अभी सही नहीं होगा मेरे हिसाब से। मगर फिर भी अगर आपके अंदर कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टैलेंट है, हो सकता है कोई डांसर अच्छा हो, कोई गायक अच्छा हो, या कुछ भी अलग से टैलेंट है, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मैं कोशिश करूँगा कि जल्द से जल्द आप लोगों को बताऊँ कि उससे रिलेटेड कहाँ पर आपकी पार्ट टाइम अर्निंग हो सकती है। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर सकते हैं और कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। जल्द मिलेंगे दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।